नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आपका स्वागत है। रीवा जिले की एक विधानसभा सीट जो अक्सर सुर्खियों में तो है, लेकिन सुर्खियों के पीछे की जो वजह है वो कई बार बहुत बड़ी हो जाती है। सिमरिया विधानसभा उठापटक और जिस तरह के राजनीतिक आरोप प्रत्यारोप के दौर रहे, उससे हमेशा सबको रोमांचित करने वाली विधानसभा सीट सिमरिया। आज हमारे साथ चर्चा करने के लिए सिमरिया विधानसभा सीट से पूर्व विधायक, पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष अभय मिश्रा जी हमारे साथ हैं। पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है। शुरुआत कहां से की जाए, इस उठापटक से की जाए या फिर तमाम वो मुद्दे जिनसे सिमरिया प्रभावित होता है उनसे की जाए? क्योंकि ये जो उठापटक का दौर है, 2018 चुनाव के ठीक पहले से जिस तरह से परिस्थितियां बनी, उसके बाद जिस तरह की चीजें रहीं, तमाम आरोप प्रत्यारोप कैसे देखते हैं?
आपने कहा कि आपका इंटरव्यू लेना है, अगर मैं आपको मना करता तो आप कहते कि मैं भग रहा हूँ। अब आप पूछने आए हैं, मैं आपके सामने प्रेजेंट हूँ। अब आप पूछिए कहाँ से शुरू करना है। मेरे मन में तो कुछ ऐसा है नहीं कि मैं कि कहाँ से बताना है। आप जो प्रश्न करेंगे हम उसका उत्तर।
ये उठापटक क्यों सिमरिया को लेकर, क्यों इतना पॉलिटिकल डिस्कोर्स हो रहा, ये झगड़ा किस चीज का है?
किस तरह का झगड़ा?
जैसे ये जो उठापटक की राजनीति चल रही है, आरोप प्रत्यारोप के दौर, आप पर आरोप कि आप विकास विरोधी हैं, विधायक ने तमाम चीजें जो अभी पिछले दिनों स्टेटमेंट चला कि तमाम विकास कार्य चल रहे हैं उसके खिलाफ हैं, अपने कार्यकाल, आपके कार्यकाल की चर्चा शुरू हो जाती है, इसकी मूल वजह क्या मानते हैं?
ये तो अभी अभी शुरू हो गई, महीना दो महीना चुनाव सर पे है, छः महीने के अंदर तो लाठी डंडा तो अब चल नहीं सकता क्योंकि अब सामने वोट पड़ना है। तो हम तो गनीमत मान रहे हैं कि ये तो बहुत ठीक है, तब भी हम कहते हैं कि चलो ये राजनीति में सब होता है। आप बाकी चार साल की बात क्यों नहीं करते थे जिसमें कभी किसी पत्रकार को मारा जा रहा, कभी किसी किसान की फसल रौदाई जा रही है, कभी किसी सीओ पे हमला कराया जा रहा है, कभी किसी को फर्जी मुकदमे में फंसाया जा रहा है, चीख पे चीख, कभी किसी आदिवासी के घर में घुस के आक्रमण हो रहा है, ये कभी किसी जिला पंचायत सदस्य आदिवासी को इसलिए मारा जा रहा है क्योंकि वो चुनाव जीत गई है। आप आप इनकी बात क्यों नहीं करते?
सिमरिया में ये आपने जो चीज़ें, जिन चीज़ों का जिक्र किया, 1500 करोड़ रुपए के ऐसा कहा गया कि विकास कार्य चल रहे हैं आसपास, रोड बन रही है, सड़क बन रही है, जो ब्रिज बन रहा है, तमाम चीज़ें चल तो रही हैं ना, फिर क्यों तकलीफ है?
<laughs> पंद्रह सौ करोड़, अरे भाई इनको ले जाइए वहाँ भोपाल, सीएम साहब को कहिए कि वो बुधनी जाए वापस। उन्होंने इतना बढ़िया अगर विकास पुरुष टू हमारे बीच में हैं, हम तो इनको रीवा के विकास पुरुष टू कहेंगे शुक्ला जी के बाद। और रीवा के क्या, ये Madhya Pradesh में होंगे? पंद्रह सौ करोड़ का तो हमें लगता है भूमि पूजन और विकास काम सीएम शिवराज जी ने नहीं किया होगा। इनकी जगह यहाँ नहीं है, गलत जगह ये बैठे हैं, इनको सीधे ले जाइए सीएम वाली कुर्सी पे, पूरे प्रदेश का कायाकल्प कराइए। अभी तो सी अभी तो हमारी सेमरिया धन्य हो रही, पूरा प्रदेश धन्य हो जाएगा। हाँ,
अभी पिछले दिनों एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपने जो तमाम चर्चाएँ की, उसमें विधायक की जो स्वेच्छा निधि है उसका जिक्र किया और कहा कि अपने पर्सनल लोगों को मोबिलाइज करते हैं। बायलॉज क्या कहता है, क्योंकि स्वेच्छा निधि है अपने मन से जिसको।
लाइए मैं बताता हूँ। मैंने चर्चा ऐसे नहीं की, चर्चा मैं नहीं करता, इन्होंने ही कुछ ऐसी बातें की थी कि मुझे चर्चा करना मजबूरी हो गई थी। इन्होंने आरोप लगाया कि ये छः करोड़ रुपए अपने उपयोग में ले लिए, ऐसे अनावश्यक। हम कहने लगे कि सीएम साहब बीस करोड़ ले लिए, शुक्ला जी पचास करोड़ ले लिए, इस टाइप की बातें, तो मुझे अपना पक्ष रखना पड़ा। इसलिए मैंने एविडेंस के साथ अपने जिला पंचायत का इन्होंने आरोप लगाया था, तो जिला पंचायत के कार्यकाल में मैंने बताया कि छः करोड़ नहीं, मैंने कुल बीस करोड़ रुपए सेमरिया को दिए हैं। अभी भी आपको बता सकता हूँ, देखिए ये बसावन मामा एनीकट में तीन करोड़ संतानवे लाख रुपए हैं।
हम्म,
आप इसमें कैमरा लगा सकते हैं।
हम्म,
ये देखिए तीन करोड़ सॉरी तीन करोड़ इकहत्तर लाख रुपए चौरानवे हज़ार, मैंने तीन करोड़ बहत्तर लाख रुपए ये स्वीकृत है।
हम्म,
ये पढ़िए, कैमरा देखिए, ये स्वप्निल वानखेड़े साहब का दस्तखत है।
हम्म,
ये जिला पंचायत निधि है, मेरा अधिकार था। दूसरा मैंने कौआ ढान से जोनी, इसको इन्होंने कहा कि मैं अपने लाभ के लिए बना रहा हूँ।
हम्म,
जोनी यहाँ से बारह किलोमीटर है, कौआ ढान यहाँ से पंद्रह किलोमीटर होगा।
हम्म,
वहाँ बीच में खदानों के बीच से जो गांव को रास्ता जाती है, आगे प्रधानमंत्री सड़क है, बीच का एक टुकड़ा छोटा था कंक्रीट रोड, तो उसके लिए मैंने एक सौ अड़तालीस करोड़ रुपए दी।
हम्म, हम्म,
तीसरा आप आ जाइए, बड़े काम ऐसे बहुत छोटे छोटे तो बहुत सारे काम हैं, मंगल भवन है बाईस लाख है, ये सब छोटे काम हैं। फिर डीएमएफ मद से हमने दिए छः करोड़ तीस लाख रुपए नल जल योजनाओं की, ये है डीएमएफ मद।
हम्म,
ये डीएमएफ पूरा सेमरिया जानता है, नल जल योजना मैंने की थी जिला पंचायत निधि से। डीएमएफ मद में जो मेरा अधिकार था उससे।
हम्म।
ये अभय मिश्रा ये लिखा हुआ है, ये अभय मिश्रा लिखा है, अभय मिश्रा अध्यक्ष जिला पंचायत, और ये क्या लिखा है छः सौ तीस करोड़ रुपए, और संख्या कितनी लिखी है इक्कीस।
जिला पंचायत रीवा।
ये साइन, ये दस्तखत किसके हैं, एक मिनट, ये ये गांवों के ये नाम हैं,
हम्म,
ये सिरमौर जनपद के ये सब नाम हैं, और गांव दिए हुए हैं, तिघरा, बैजनाथ, पटेहरा, गुहिया, बदरा और पुरैनी और मरहा, दुआरी, ये सब कुछ हैं।
हम्म,
ये दस्तखत किसके हैं? ये हैं मयंक अग्रवाल उस समय के सीईओ और नरोत्तम मिश्रा जी वहाँ उस समय के प्रभारी मंत्री। ठीक है, इस ये तो डॉक्यूमेंट्री प्रूफ है ना। फिर इनका ये कहना था, इसके बाद हमने क्या दिए जिस पे इनको बड़ा गर्व है कि हमने काम कैंसिल करा दिया। अब ये बताइए आपकी बसावन मामा एनीकट का अगर काम हो जाता उससे मुझे क्या लाभ है? बसावन मामा एनीकट अगर बन जाता तो दोनों वो तीन मीटर हाइट तक पानी भर के फिर पुल के नीचे से बहता तो दोनों तरफ के अगल बगल के गांव सिंचित होते। बारह गांव इधर, बारह ग्राम पंचायत इधर, कम से कम पच्चीस ग्राम पंचायत हमारी सिंचित हो जाती। बकिया का पानी बह के आता है तो कम से कम इकट्ठा होके फिर नीचे गिरता, वाटर लेवल बढ़ता। दूसरी चीज़ वहाँ सुंदरता आती बसावन मामा के सामने। इसमें मेरा क्या लाभ है? इसमें इनको रोकने से क्या मिला इनको? अगर ये इसका टेंडर हो जाने दें जो इन्होंने रोक रखा है, पता नहीं किस बात का ये हमसे उस समय के वर्तमान कलेक्टर, नाम लेना ठीक नहीं है, उन्होंने कहा कि अपनी नौकरी मैंने पहला विधायक देखा जो अपने विधानसभा क्षेत्र में काम रोकते हैं, जबकि मैंने कहा था कि भूमि पूजन इन्हीं से करा लीजिएगा, हमारी तो जिला पंचायत अध्यक्ष खत्म होने की कगार पे कभी भी हो सकती है, इन्हीं को श्रेय मिल जाए, मुझे कोई दिक्कत नहीं, मैंने जिला पंचायत निधि से पैसा दिया है, ऐसे रोड का दिया है, इससे तो लोगों का हित होना था। कौन सा ऐसा काम है? ऐसा नहीं कि छः करोड़, आठ करोड़, बारह करोड़, अरे बताएं ना एक रुपये भी कि ये वाला दो रुपये आप अपने घर को ले गए कि आपको कोई फ़ायदा है। ये देखिए अभी अभी लास्ट में जो हमने, जिसको इन्होंने कहा कि ए, मैं नीता कोल को धन्यवाद देता हूँ, नीता की और इनको धन्यवाद देता हूँ कि जिला पंचायत से कैंसिल करा दिए काम को। ये है लास्ट हमारा। ये ये किसके दस्तखत हैं? मेरे। ये किसके दस्तखत हैं? मुख्य कार्यपालन अधिकारी के, ठीक है ना। और ये बैठक दिनांक क्या था? तेरह मई दो हज़ार बाईस। इसके बाद फिर नया चुनाव वगैरह हो गया था। इसमें जो काम है, इसमें ये बहुत काम है, पूरे ज़िले के काम हैं, इसमें और भी सदस्यों काम है, मैं अपना कर रहा हूँ जो मैंने सिरमौर में अपने अधिकार के कारण या अपने अप्रोच से दिया। रगौली में एक हैंडपम्प राजकुमार सिंह, रगौली में विजय प्रताप सिंह के घर के पास हैंडपम्प, फिर रगौली में ही राम निहोर बड़गैया, सूर्यबली त्रिपाठी, बधना में पुष्पेंद्र तिवारी, कोटा में ददुआ गुरु, मोहरा में कामता प्यासी, मोहरा में बलराम तिवारी, पिपरा में शासकीय भवन मरम्मत, पिपरा में सेमरी से मंटोलवा पहुँच मार्ग राम रक्षा दहिया, पिपरा में हैंड पंप खनन रामायण कुशवाहा, कुम्हरा जुड़वानी में कस बहादुर सिंह चौहान हैंडपम्प खनन, बड़ी हर्रई में ब्रह्मदेव आश्रम, बड़ी हर्रई में हैंडपम्प खनन, फिर चंद्रपुर वार्ड नौ हरिजन में कामता साकेत हैंडपंप खनन, फिर मोतीलाल साकेत तुर्का टोला में हैंडपंप। इस तरह से बहुत बड़ी ये लिस्ट है, बहुत बड़ी लिस्ट है, पढ़ेंगे तो बहुत लंबा टाइम लग जाएगा।
बहुत बड़ी लिस्ट है आपकी। ये आखिरी जब ये चुन,
अरे भाई जितना मैं अभी पढ़ चुका हूँ इसके दो गुना और है।
ये चुनाव के आखिरी समय उसके पहले की है जब जिला पंचायत पंचायत के चुनाव फिर से होने वाले थे। ये कैसे फिर ये रुक कैसे गई?
सब कुछ है। जब एक बार सीओ के दस्तखत हो गए, कार्रवाई विवरण हो गए, इसके बाद पालन प्रतिवेदन जारी हो गए, तब तो केवल एजेंसी फ़ीस करना था। ये इनका दबाव और शुक्ला जी का दबाव, राजेंद्र शुक्ला जी का भी इसमें दबाव, इनके कहने पर। उनसे हालांकि मैं ऐसी उम्मीद करता नहीं था पहले किस टाइप करते, लेकिन उनके कई काम हमने ऐसे देखे। ऐसे इन्होंने कौवा ढान वाले में अपने एक पीए से कोर्ट में याचिका तक लगवाई थी। विकास को, को रुकवाने में ये भी इंटरेस्ट लेते हैं। मुझे इन समय ये प्रैक्टिकल हुआ, इसके पहले तो ऐसा मैं नहीं मानता था। और हो गए एक चिढ़ अजीब सा कि हम न करेंगे न दूसरे को करने देंगे, इन्हें तो कुछ करना नहीं है। दूसरा अगर कुछ कर रहा है तो इनको ये तकलीफ है कि दूसरा कर देगा तो उसको ये ये नहीं देख रहे हैं उसका नाम हो जाएगा, ये नहीं देख रहे हैं कि इससे सेमरिया का भला होगा। इन ऑल ओवर सेमरिया के लोगों की समस्याएं दूर होंगी। आपने तो एक भी हैंडपम्प कराया नहीं। मैं जब विधायक था तो 900 में से 400 विभागी थे या 500 विभागी थे, 450 हमारे विधायक नहीं थे। हमारी बोरिंग मशीन घूमती ही रहती थी। नीलम मिश्रा के भी कार्यकाल में आधा से ज़्यादा फंड बोरिंग मशीनों में ही गया था। हमारे टाइम में हमने एक यात्री प्रतीक्षालय नहीं लगवाया, एक भी। टैंकर में सिर्फ एक टैंकर अमृत लाल तिवारी कपसा को मैंने दिया था।
क्यों क्यों?
मैं कैसे दे दूं? जो टैंकर पचास हज़ार का बाजार में बनता है उसका हम ढाई लाख रुपए कैसे पेड कर दें? मुझे नहीं चाहिए दो लाख कमीशन। आप बताइए कि ये जो सड़क के किनारे यात्री प्रतीक्षालय बनते हैं, जो हम लोगों के रोड एग्रीमेंट में भी रहते हैं आजकल, हम लोग अपने साइड पे पचास हज़ार का ठेका दे देते हैं, पचास हज़ार में वो पाइप का बन जाता है, उसका मैं तीन लाख सड़सठ हज़ार कैसे दे दूँ? दो लाख रुपए प्रति यात्री प्रतीक्षालय विधायक को कमीशन मिलता है। मेरे समय भी आते थे ये लोग ऐसा प्रस्ताव लेकर, वो जो सप्लायर्स हैं, मुझे नहीं चाहिए था तो मैंने नहीं दिया। और मैं अगर दूं और, और मैं ईमानदारी की बात करूं तो कोई मानेगा कि तीन लाख जो काम पचास हज़ार का है आप तीन लाख सड़सठ हज़ार दे रहे हो, पैसे का वेस्ट कर रहे हो। उतने में ही लोगों की ऐसे काम जो मैंने अभी आपको गिनाए, हैंडपम्प ज़रूरतमंद, इसी के लिए विधायक निधि होती है। स्वेच्छा अनुदान, इसका एक रूल्स रेगुलेशन है। स्वेच्छा अनुदान गरीब व्यक्ति जो उसका पात्र है, ऐसा नहीं कि मेरी मर्जी कुछ हुई है, तो गवर्नमेंट का दबाव, गुंडों की सरकार, इस तरह का हाल है इस समय। कोई अराजकता व्याप्त है, कोई कुछ पूछने वाला नहीं है।
अधिकारियों को सब ऐसे बैठाए जाते हैं जिन पे इनका दबाव कायम रह सके। तो इस तरह से गलत करके इन लोगों ने तीन तीन करोड़ रुपए, अब सोचिए आप, मुझे एक करोड़ रुपए मिलता था विधायक निधि, उस समय एक करोड़ थी, जिसमें से बारह लाख रुपए तो स्वेच्छानुदान में, बाकी उसमें निर्माण कार्य। मैं उसमें पूर्वा प्रपात में रेस्ट हाउस भी बनवा लिया, पच्चीस लाख रुपए साल के हिसाब से मैंने पचहत्तर लाख रुपए एनीकट के लिए भी दे दिए उस समय, जो कि नहीं हो पाए, और पचहत्तर लाख हमारे ये चले गए, पाँच करोड़ में हमारे डेढ़ दो करोड़ तो इसी में चले गए, और बाकी हमारे थोक थोक काम हैं, ठोस ठोस। एक रुपए का एक कहीं ये ऐसा काम बता दें जो इधर से उधर हुआ हो। जनता का पैसा है, मैं क्यों वेस्ट करूँगा। तो मैं और इन्होंने तीन करोड़ का यात्री प्रतीक्षालय, टैंकर और ये एक ग्राम पंचायत है, जैसे आप आ जाइए सौ, सौ में अकेले एक डेढ़ करोड़। सबको मालूम है कि ग्रेवल रोड पर रोक लगी, शासन ग्रेवल रोड को अलाउ नहीं करता है, ग्रेवल रोड पर रोक है, विधायक ने से नहीं दी जा सकती, लेकिन कोई पूछने को तैयार नहीं है। एक ग्राम पंचायत में आप एक से डेढ़ करोड़ रुपए आप सौ में दे दिए हो, आपके चार ग्राम पंचायत हैं, कहाँ गया वो कागज मैं आपको दे रहा हूँ। चार ग्राम पंचायत है, बहुरी बांध और कौन कौन से हैं, बहुरी बांध, सौ, पुरैनी और पुरवा, इतने में ही आप दो से तीन करोड़ रुपए का पलटी कर लिए हो। अभी मैं उस पर ज़्यादा नहीं आ रहा हूँ, मैं उसकी अलग से प्रेस कॉन्फ्रेंस करूँगा पूरा। ये तो अभी मैंने अपने इन्होंने जो आरोप लगाए थे उसका जवाब दिया है। मैं इन पे आरोप लगाने के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस करूँगा और विधायक निधि का एक एक चीज़ सामने रख दूंगा। जनता के सामने पारदर्शिता होनी चाहिए, जनता के वोट का पैसा है, इसको कोई लूट के नहीं ले जा सकता है कि हम अपने रिश्तेदारों को दे दें, हम अपने अज्ञात नामों से ऐसे बैंक के माध्यम से जो कमीशन पे पैसा निकाल देते हैं, कभी चालीस लाख कभी सत्तर लाख, इस तरह से कम से कम दो करोड़ डेढ़ करोड़ रुपए पलटी कर लें जिनका रता पता नहीं है। फिर बाकी पैसा हम अपने ड्राइवर को, अपने पीए को, अपने नौकर को, अपने सगे चाचा सगे भाई को, इस तरह से करके हम बने छोटा मोटा अमाउंट नहीं, पच्चीस पच्चीस लाख माने दस दस हज़ार करके सत्तर हज़ार सवा लाख मंडल अध्यक्षों को, अपने निजी कार्यकर्ताओं को दे करके, तो फिर गरीब कहाँ जाएगा।
तो स्वेच्छानुदान दे सकते हैं ना, उसमें क्यों आपत्ति क्या है, दे सकते हैं कि नहीं?
स्वेच्छानुदान का एक नियम है कि जो ज़रूरतमंद है, गरीब है, उसकी एक क्राइटेरिया बनी है, उसको दे सकते हैं। जैसे विकलांग को दे सकते हैं, किसी अनुसूचित जाति जनजाति में इन्होंने कितने आदिवासियों को दिया। साकेत समाज का आदमी तरस गया इनके उसके लिए। पटेल समाज में केवल त्रियुगी नारायण पटेल जो पूर्व मंडल अध्यक्ष थे, आपको दिखाता हूं मैं, वो उनके बच्चे, उनके परिवार के अलावा इन्होंने नहीं दिया। कुशवाहा समाज में इन्होंने किसी को ऐसा एक हज़ार, दो हज़ार रुपये बस दिए हैं, जो जिसमें इनका पता लिखा हुआ है उसमें तो इन्होंने दिए हैं एक एक हज़ार, पंद्रह पंद्रह सौ, दो हज़ार। और जहाँ दस दस हज़ार रुपये पलटी किए गए हैं वहाँ सोनिया, रिया, प्रिया इस टाइप का नाम लिख के पैसा निकाल लिया गया है, उसमें कोई पता ही नहीं। उसका डिटेल लेके बैठूंगा तब उसका प्रूफ के साथ बात करूंगा। अभी तो मेरी बातें, मेरे पास प्रूफ है, पर मैं अभी आपका समय इसमें नहीं खराब करना।
जब आप जनपद पंचायत के अध्यक्ष बने तो कहा गया, पिछले दिनों ये आरोप आप पर लगा कि उस समय सात करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी थी, आज तीन सौ करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी हो गई, ये भ्रष्टाचार से कमाई गई। ये सीधे तौर पे पूर्व जो मंडल अध्यक्ष थे उन्होंने आरोप लगाया और कहा कि उस समय के बाद इतना भ्रष्टाचार किया कि इतनी बड़ी प्रॉपर्टी खड़ी कर ली गई, ये भ्रष्टाचार से ही हुआ, फार्म हाउस में पैसा लगाया, ये आरोप लगाया, और तीन सौ करोड़ की प्रॉपर्टी कैसे हो?
हम्म, राजेंद्र शुक्ला जी दो हज़ार करोड़ के आदमी हैं, ठीक है। क्या उन्होंने इससे विधायक और बन के ही इतनी प्रॉपर्टी बनाई है? दिलीप बिल्डकॉन अभी पेटी में काम करते थे दस वर्ष पहले, आप किसी रोडों में, किसमें, रीवा से हनुमाना एस एल वर्ल्ड के काम में पेटी कॉन्ट्रैक्टर होते थे। आज वो इंडिया के अंडर फाइव टेन कॉन्ट्रैक्टर हैं, दस हज़ार करोड़ के ऊपर का टर्नओवर है। बहुत सारे ऐसे उद्योगपति आपको मिल जाएंगे जिन्होंने दस साल में कहाँ से कहाँ पहुँच गए। ये कितना छोटा सोचते हैं, ये दो सौ करोड़ सोचते हैं। अरे बाप रे, हम अठारह करोड़ रुपए एक कंपनी का अपने इनकम टैक्स देते हैं एक साल में, बाकी नौ कंपनियां मेरी और अलग से हैं। ये बहुत कम आंक रहे हैं। मैं दो सौ करोड़ का आदमी नहीं हूँ। मेरा अगर पूरा कंसोर्टियम ग्रुप मेरा जो है परिवार का, मुझे मे, मेरी कंपनी और मेरे परिवार की जो नॉन और कंपनियां हैं प्लस मेरा इंडिविजुअल एक हज़ार करोड़ से ऊपर का नेटवर्थ <laughs> ये कहाँ है? ये दो सौ करोड़ तक इसके ऊपर नहीं सोच पा रहे। हमारा कारोबार है, हमारी नेटवर्थ काफ़ी है, हमारा कारोबार काफ़ी फैला हुआ है। कम से कम एक हज़ार करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी मैंने सो कर रखी है। ये कहाँ दो सौ करोड़ में सोए हुए। और ये भाई एक विधायक होके कितनी चोरी करोगे? ये जो कर रहे हैं ये कितना कमा लेंगे? दो पंचे दस करोड़, दस पाँच साल में दस करोड़ में ये पाँच करोड़ कमा रहे हैं, इससे ज़्यादा इनकी क्षमता थोड़ी है। तो अगर ये कह रहे हैं कि मैं जनपद अध्यक्ष था सात सात करोड़ का आदमी था तो उस समय तो एक ही करोड़ मिलता था तो एक करोड़ में अगर पाँच साल में पाँच करोड़ मान लीजिए तो मैं अगर बहुत कमाता तो दो करोड़ तो तीन करोड़ का आदमी हो जाता। तो ये सात, सॉरी, सात करोड़ से आठ करोड़, सात करोड़ से दस करोड़ का आदमी हो जाता। ये सब बेवजह की बातें हैं और जो ये आरोप लगा रहे हैं ये हमारे ही लोग हैं, ये हमारे साथ काम करते थे, मैं इनको रग रग जानता हूँ। सेमरिया की जनता यही तो चाहती है। हम हमारे हमारे कार्यकाल में अगर कोई कमी थी, जब मैं चुनाव में निकलता था तो मैं लोगों से पूछता था कि भाई अगर मुझमें कमी है तो मुझसे नाराज़गी का कारण बताओ, तो कुछ लोग कहते थे कहते थे और तो कोई कमी नहीं, पर हम ये रोज़ कहाँ पत्ता छाटेंगे, हम पेड़ ही ना उखाड़ दें। तो हमने कहा क्या कौन सा पत्ता? तो बोलते थे कि आपके साथ जो ये मंडल अध्यक्ष वगैरह है इन्हीं का जो ये बयान दे रहे थे इन्हीं का नाम लेके कि इनको इनकी दुकान कब बंद होगी, इसलिए आपके खिलाफ वोट करेंगे। जैसे छैल बिहारी यादव इनके ड्राइवर, ड्राइवर को तनख्वाह अपने घर से देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए, कि जनता के पैसे से देना चाहिए? बीस हज़ार, तीस हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार यूनियन बैंक खाता है, अकाउंट नंबर फला है उन्नीस बीस, बीस इक्कीस, इक्कीस बाईस, बाईस तेईस, अभी एक साल का अभी बचा है अस्सी हज़ार। रानी यादव इनकी पत्नी, इनके ड्राइवर की चालीस हज़ार। धीरू उपाध्याय बड़ा निज सहायक अंठावन हज़ार। धीरू उपाध्याय की पत्नी माधुरी उपाध्याय अंठावन हज़ार। दीपक शुक्ला इनके अकाउंटेंट, इनके बुआ के लड़के तीस हज़ार। उत्कर्ष पटेल मंडल अध्यक्ष शाहपुर जो हैं और त्रियुगी नारायण पटेल उनको पच्चीस हज़ार और फिर कामता पटेल उनके पिताजी पंद्रह हज़ार। फिर आ जाइए अरुणेंद्र तिवारी मंडल अध्यक्ष ये बीस हज़ार, ये मतलब दस हज़ार, पाँच हज़ार, पाँच हज़ार, उन्नीस बीस, बीस इक्कीस, इक्कीस बाईस। फिर आ जाइए उन्हीं संजू तिवारी और अरुणेंद्र उन्हीं का परिवार पाँच हज़ार, दस हज़ार, दस हज़ार, पच्चीस हज़ार। ये पार्टी की सेवा कर रहे हैं कि पेड वर्कर के रूप में काम कर रहे हैं। फिर आप आ जाइए एक इनके सोशल मीडिया जो देखते हैं इनके भाई लगते हैं अभय तिवारी, उन उनका आप देख लीजिए दस दस हज़ार। फिर आ जाइए वही मंडल अध्यक्ष अरुणेंद्र तिवारी का, अनामिका तिवारी, अर्पिता तिवारी, फिर ये पाँच पाँच हज़ार। अभी मैं इसका डिटेल पोस्टमार्टम करूंगा, एक एक चीज़ ऐसे रख दूंगा कि जनता को मतलब जो चौथी पास भी है वो भी समझ जाए।
तो क्या सेमरिया में अगले चुनाव में ये चीज़ें मुद्दा बनेंगी या फिर सेमरिया के जो मूलभूत चीज़ें हैं, चाहे स्वास्थ्य की बात हो, शिक्षा की बात हो, रोजगार की बात हो, वो मुद्दा बनेगा? सवाल तो ये भी है।
देखिए, इन्होंने काम कुछ नहीं किया, पूरा फोकस लड़ाई झगड़ा, उद्दंडता, मारपीट, इसको फंसाना उसको फंसाना, इस पे दबाव बनाना, इस सरपंच को काम नहीं करने देना, वहाँ इसको इसको किसी प्राइवेट एजेंसी को लगा के उससे दबाव बना के चेक साइन कराना, पैसे वो कराना, इसी के चलते वो सीओ वाली घटना हुई, चेक कटवाने के चक्कर में मारपीट हुई। इनका पूरा फोकस इधर था, काम की ओर इनका फोकस ही नहीं था। अब आप ये बताइए कि अभी भी ये उम्मीद दिए घूम रहे हैं। ये जरमोहरा सिंचाई योजना की बात करते थे, सूक्ष्म लघु सिंचाई योजना ये करा दूंगा वो करा दूंगा, इतने करोड़ एक सौ इतने करोड़ कहाँ गया? अब ये कहने लगे कि उसका टेंडर बजट नहीं था तो टेंडर निरस्त हो गया। अरे भाई, जब मैं विधायक था या हमसे पहले राम लखन शर्मा भी विधायक थे, तो जब हम लोग सीएम साहब के पास रिक्वेस्ट करते थे, साहब बड़ी ख़राब स्थिति है, जनता वोट नहीं देगी, तो बोलते थे अभी तो नहीं है, लाओ तुम्हारा बजट में नाम लिख देते हैं, जब कभी बजट आएगा तो देंगे। वो बजट नहीं आता था। हमने तो सेमरिया थाने के पीछे दो पहाड़ों को जोड़कर चौंसठ करोड़ रुपए का लगभग पूरा ए एस ओ एस करा के रखा हुआ था। तीन महीना चार महीना बाद अगर चुनाव होता तो मैं दबाव बना के करा भी ले गया था, लेकिन फिर आचार संहिता लग गई, नहीं करा पाया, आज तक नहीं आया। राम लखन शर्मा जी के ज़माने के पड़े हैं, आज तक नहीं आया। और ये जो प्रधानमंत्री के रेनेवल वगैरह चलते हैं, ये तो कोई भी किसी पार्टी का विधायक हो, उनकी विभागीय प्रक्रिया है। नई रोड कोई बताओ, नया काम कोई आप बताओ। कुल एक आपका नया काम है सेमरिया थाने से लेकर से वो सॉरी सेमरिया से लेकर सतना वाली रोड में एक आपने अभी डामर का काम कराया और उसी में बैंक मतलब परफॉर्मेंस गारंटी तीन साल होने के बावजूद भी जबरिया उसी में ये भ्रष्ट अधिकारी लोग कंक्रीट रोड कर रहे हैं, जिसके कॉन्ट्रैक्टर ये खुद हैं, साक्षी ज्वेलर्स के नाम से ले रखे हैं अपने इंटरेस्ट में, वो भी अभी शुरू नहीं हुआ। तो इसके अलावा ये कोई काम बता दें घोषणा के अलावा जो मौके पे हैं, ग्राम पंचायतों के काम कोई अपना बताएं, शासकीय योजनाएं जो चलती हैं उसको जोड़ें। और पंद्रह सौ करोड़, दो हज़ार करोड़, ढाई हज़ार करोड़, ये क्या पागलपन है कि कुछ भी बोलें। जनता क्या इतनी मूर्ख हो गई है? अभी इन्होंने ये जो भूमि पूजन किया, इसका वह ना एग्रीमेंट है ना वर्क आर्डर है। सातवां काल उसका लगा हुआ है जो चचाई बरहा में, उसमें भी आवंटन नहीं है, कोई टेंडर नहीं डाल रहा। जब तक कोई एग्रीमेंट नहीं है, कॉन्ट्रैक्टर नियुक्त नहीं है, बजट नहीं है, आप भूमि पूजन करके क्या मतलब आप तो एक तरह से ये कर रहे हो ना, जैसे किसी को अकाउंट पे चेक काट दिया और वो लिए घूम रहा बाउंस चेक की कब कैश होगा। इस तरह से करके आप टाइम जाया करके चुनाव अपना निकालना चाह रहे हो कि चुनाव किसी तरह हम लोगों को बरगला रहे हैं। आपने वो समय खो दिया है, आपकी ट्रेन छूट चुकी है और ऊपर से आपने इतना भय आतंक बना दिया है, लोग आपसे जान छुड़ाना चाह रहे हैं सेमरिया में। और आपको लगता होगा कि पेड वर्कर ये जो चार पाँच से आप बयान दिलाते हैं, इस, इससे अगर आपका वोट बन जाएगा तो आप ले लेना, हमें तो नहीं लगता। एक तो सेमरिया का वैसे भी टेस्ट है, मुझे मालूम है सेमरिया में, सेमरिया के में बदलाव चाहिए। सेमरिया में मैं था, फिर नीलम मिश्रा थी, फिर अभी ये आ गए थे। मैं कांग्रेस पार्टी की उस समय कमी मानूँगा, संगठन में कोई कमी थी नहीं तो इनको नहीं जीतना चाहिए था, भगत शुक्ला जी को जीतना चाहिए था। और मैं इस बार अच्छी तरीके से जान रहा हूँ कि कांग्रेस का जो प्रत्याशी होगा एक, एक तरफा जीत जाएगा, इनको वोट नहीं मिलने वाला। चार महीना है, कर लें और उदंडता कर लें। अभी तो और कांड करेंगे, उदंडता करेंगे, इनको करना भी चाहिए और ये करेंगे ही। और इनसे यही उम्मीद ही की जा सकती, ये नहीं की जा सकती कि कोई भला काम करे।
एक आखिरी सवाल, तमाम चीज़ों की चर्चा हो गई, आपने तमाम डॉक्यूमेंट्स की भी बात कर ली, चुनाव नज़दीक है, पिछली बार की परिस्थितियां भी सामने हैं, किस तरह से चुनाव हुआ, इस बार भी सामने है, कांग्रेस एकजुट हो पाएगी सेमरिया में?
हाँ, बिल्कुल हो पाएगी। देखिए, हम लोगों ने मन बना रखा है कि हम कांग्रेस पार्टी के साथ काम करेंगे, हम रीवा भी जीत के देंगे। हमने पिछली बार भी बोला था कि रीवा हम जीत के देंगे नगर निगम, हम लोगों ने जीता कि नहीं जीता? देखिए, समय बदलता है, ये एक नेचुरल प्रक्रिया है। बीस साल की गवर्नमेंट एक ही मिठाई खा रहे हैं बीस साल से, ये नेचुरल एंटी इनकम्बेंसी। मैं तो शिवराज जी को धन्य कहूँगा कि उन्होंने इतना खींच लिया, दूसरा इतना भी नहीं खींच पाता। और फिर ये इनकी सरकार तो पिछली बार ही चली गई थी, ये तो छीनी हुई सरकार है। पिछली बार इतना आक्रोश भी नहीं था, तब सरकार चली गई थी। आप सिर्फ रीवा का परिदृश्य मत देखिए, आठ सीट पूरे Madhya Pradesh का देखिए। इस बार तो जिस तरह से कांग्रेस का संगठन खड़ा हो गया है, जिस तरह से इनके इनके भ्रष्टाचार बाहर हो गए, अभी आने दीजिए ना mp फाइल्स जो कम, कमलनाथ जी बनवा रहे हैं, इनका पूरा सामने आ जाएगा पूरा। सरकार बुरी तरीके से जा रही है और जाना भी चाहिए। ये एक प्रक्रिया है, कोई भी आदमी कब तक रहेगा। आप इतिहास उठा के देख लीजिए, बड़े बड़े राजा महाराजा, कोई कितना भी काबिल मंत्री विधायक रहा, एक दिन जाता है कि नहीं जाता। शुक्ला जी पंद्रह साल बीस साल राज कर लिए। इन्होंने हमारे विरुद्ध सोलह प्रश्न लगाए। फार्म हाउस के, मतलब हमारे निवास सुमन वाटिका के खिलाफ पाँच छः, सिरमौर चौराहा वाले हमारे कांग्रेस के खिलाफ पाँच, और एक और लगाया कहाँ का, हाँ सेमरिया बिल्डिंग जो हमारी बनी है उसके खिलाफ सात आठ। पूरी ताकत लगा दी, जी जान लगा दी। जांच वाँच क्यों नहीं हमारा कुछ बिगाड़ पाए भाई? बिगाड़ना था, कैसे विधायक हो कि इतना भी नहीं बिगाड़ पाए। मुझे तो हंसी आती है इतना करके कि मिला क्या इसी, और पूरा टाइम इसी में लगा दिया। आप विधानसभा, अभी तो आपका मैं विधानसभा भी प्रस्तुत करूंगा जनता के सामने, और अपना भी प्रस्तुत करूंगा कि मैं अपने समय में क्या-क्या चीज़ें मांगा और क्या-क्या चीज़ें मिली। जितना मैंने सेमरिया में विकास काम किया, अभी तक मैंने अपना एक भी गाथा नहीं गाया कि सेमरिया मैंने ये बनवा दिया वो बनवा दिया। मैं अपने मुंह से क्यों बोलूँ, जनता सब जानती है। तो उसका मैं बताऊंगा कि ये देखो मेरे ड्राफ्टिंग, लिखना, रिक्वेस्ट और एक्सरसाइज जिससे ये मिला ही। इनसे भी पूछूंगा कि आपने तो पूरी एनर्जी अभय मिश्रा के पीछे लगा दी और लोगों को फंसाने में लगा दी, आपने तो मांग ही नहीं की कि सेमरिया में कुछ चाहिए।
ये भी मैं कहना चाह रहा हूँ।
तो ये हमारे साथ थे पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष सेमरिया के पूर्व विधायक अभय मिश्रा जी, जिन्होंने तमाम चीज़ों के डॉक्यूमेंट्स के साथ जो बात की और सीधे तौर पे कहा कि आगे आने वाले समय में जनता को ये भी पता चलेगा कि किसके कार्यकाल में किसने क्या मांगा है, क्या कुछ सेमरिया को मिला है। लड़ाई बहुत दिलचस्प होने वाली है। सेमरिया के मुद्दों पर कितनी बात होगी ये देखना बहुत महत्वपूर्ण होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।